सी झोपड़ी में एक बकरी माँ अपने सात प्यारे बच्चों के साथ रहती थी। बच्चे जीवंत और शरारतों से भरे हुए थे और उनके दिन हंसी और खेल से भरे हुए थे। हालांकि, उनकी माँ उन्हें हमेशा पास के जंगल में घूमने वाले चालाक भेड़िए के बारे में चेतावनी देती थी। सावधान रहो, मेरे नन्हे मुन्नों, वह कहती, भेड़िया चालाक है और आपको धोखा देने के लिए भेष बदल सकता है। यदि वह दस्तक देता है, तो दरवाजा मत खोलें। एक धूप वाली सुबह, जब बकरी की माँ भोजन इकट्ठा करने के लिए बाहर गई, तो उसने अपने बच्चों को एक बार फिर सतर्क रहने की याद दिलाई, मैं जल्द ही वापस आऊंगी। दरवाजा बंद रखो और इसे मेरे अलावा किसी के लिए मत खोलो, उसने चेतावनी दी। एक चालाक भेड़िए ने उसके निर्देशों को सुनकर उन निडर बच्चों पर अपनी बुद्धि का परीक्षण करने का फैसला किया। वह झोपड़ी के पास पहुंचा और बकरी माँ की आवाज की नकल करते हुए दरवाजे पर थपकी दी, खुल जाओ, मेरे प्यारे बच्चों, मैं तुम में से प्रत्येक के लिए स्वादिष्ट व्यंजन लाया हूँ, उसने पुकारा। सबसे छोटी बकरी, जिज्ञासु और मासूम, दरवाजे की ओर दौड़ी। माँ, क्या वह आप हैं? उसने पूछा। भेड़िए ने बकरी की माँ की नकल करने के लिए अपना स्वर बदलते हुए उत्तर दिया, हाँ, मेरे प्रिय, दरवाजा खोलो और मुझे अंदर आने दो। लेकिन बुद्धिमान बड़ी बहन को छिपी हुई आवाज पर संदेह हुआ। उसने कीहोल से झांक कर भेड़िए की तेज आंखों को देखा। नहीं, आप हमारी माँ नहीं हैं। आपकी आंखें बहुत बड़ी हैं। हमारी माँ की आंखें कोमल हैं, उसने घोषणा की। भेड़िए को यह एहसास हुआ कि उसका आवरण उड़ गया है। वह गुर्राया और हड़बड़ाया, जिससे उसकी असली पहचान उजागर हो गई। घबराकर बच्चे सभी दरवाजे और खिड़कियां बंद करने के लिए दौड़ पड़े, लेकिन चालाक भेड़िया इतनी आसानी से हार मानने वाला नहीं था। उसने कुटिया का चक्कर लगाया और अंदर जाने का दूसरा रास्ता खोजा। जैसे ही वह आगे बढ़ा, चतुर बच्चों ने एक योजना बनाई। उनमें से प्रत्येक घर के अलग-अलग कोने में छिप गया और छोटी बकरियों में से एक अपनी माँ की आवाज की नकल करते हुए बोली, बच्चों, जल्दी से दरवाजा खोलो, मैं बाजार से तुम सबके लिए ढेर सारा सामान लेकर लौटा हूँ, छोटी बकरी ने नकल करते हुए कहा। भेड़िया यह सोचकर कि उसके पास धोखा देने का एक और मौका है, दरवाजे की ओर दौड़ा, लेकिन जैसे ही उन्होंने प्रवेश किया, बच्चों ने बहादुरी और दृढ़ संकल्प के साथ उनका सामना किया। उन्होंने भेड़िए को घेर लिया और अपनी संयुक्त ताकत से उसे झोपड़ी से बाहर धकेलने में कामयाब रहे।